आज की इस वीडियो में मैं आपको लापटाप, डेस्टाप या पीसी में पोर्ट पलेयर डाउनलोड करके इंस्टॉल कैसे करते हैं मैं आपको simply step में बताने वाला हूँ port player download करने के लिए सबसे पहले आप browser पे right click करके open पे click कीजिए open पे click करने के बाद search bar में type कीजिए port player उसके बाद port player को search कीजिए port player को search करने के बाद global port player पे click कीजिए उसके बाद port player की official site open हो जाएगी port player की official site open होने के बाद 64 bit download पे क्लिक कीजिए उसके बाद आपके laptop, desktop या PC में port player download होना start हो जाएगा थोड़ा wait कीजिए port player download होने के बाद open पे क्लिक कीजिए open पे क्लिक करने के बाद ok पे क्लिक कीजिए ok पे क्लिक करने के बाद next पे क्लिक कीजिए next पे क्लिक करने के बाद agree पे क्लिक कीजिए agree पे क्लिक करने के बाद फिर से next पे क्लिक कीजिए उसके बाद install पे किलिक कीजिए install पे किलिक करने के बाद आपके laptop, desktop या PC में port player डाउनलोड होके install हो गई वो आपको सो करेगी उसके बाद close पे किलिक कीजिए close पे किलिक करने के बाद इसी तरह से आव Windows 7, Windows 10 या Windows 11 सभी operating system में same process से port player डाउनलोड करके install कर सकते हो दोस्तो